प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि अयि गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
जय मां इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज का पंचांग 15 फरवरी सन 2020, दिन शनिवार, कृष्ण पक्ष, फाल्गुन मास, संवत 2076, तिथि सप्तमी, नक्षत्र विशाखा, राहु काल 9 से 10:30, दिशाशूल पूर्व दिशा। आज हम बात करेंगे आपसे मृत्यु के पश्चात हमारा जन्म कैसा होगा। हालांकि ये सब्जेक्ट थोड़ा सा बड़ा लोगों को सुनने में अटपटा सा लगेगा, लेकिन जैसे कि हमने पीछे दो पार्ट बताए कि जन्म से पहले हमारा जन्म कैसा रहा, इस जन्म में जब हमने जन्म लिया उससे पहले हम कैसे रहे होंगे, कुछ प्रकाश डालने का ज्योतिषीय सूत्रों के माध्यम से हमने प्रयास किया। ऐसे ही अब हम पहले भी दो पार्ट आपको दिए, ऐसे ही अब दो पार्ट जानिए कि मृत्यु के पश्चात हमारा आने वाला जीवन या आने वाला जन्म कैसा होगा। हालांकि बहुत लोग इन चीज़ों पर विश्वास नहीं करते हैं, जन्म पर मरण पर विश्वास नहीं करते हैं। अटल मृत्यु अटल सत्य है कि बस मृत्यु हो गई और हमारा इस संसार से नाता कट गया। लेकिन भारतीय सनातन शास्त्र में जन्म को भी उतना ही वैल्यू है, मरण को भी उतना ही वैल्यू है और पूर्व जन्म को भी उतनी वैल्यू है और आने वाले जीवन और जन्म को भी वैल्यू है। ये विद्या है, हमारे शास्त्रों में ये विद्या गढ़ी गई है। हमारे ऋषियों ने इस विद्या का मंथन किया है, आविष्कार किया है, चिंतन किया है। बहुत शास्त्रों में इस प्रकार की बातें हैं जो व्यक्ति को आश्चर्यचकित कर सकती हैं, लेकिन हम शास्त्र से विमुख होते जा रहे हैं, हम अपनी धार्मिक बातों से दूर होते जा रहे हैं। हमें नज़दीक आना होगा, हमें अपने शास्त्रों का सम्मान करना होगा, हमें अपने ऋषियों का सम्मान करना होगा। हाँ, सब्जेक्ट की पकड़ यदि किसी डॉक्टर के पास नहीं है, किसी एस्ट्रोलॉजर के पास नहीं है, तो वास्तव में गड़बड़ी हो सकती है। फिर कई बार मजाक का पात्र भी व्यक्ति बन जाता है। आजकल के बच्चे, अरे उसने ऐसा कहा था, ऐसा हुआ तो नहीं ना, तो ऐसा कहा था हो सकता है आपकी डेट ऑफ बर्थ गलत हो, आपका समय सही ना हो, हो सकता है जिस जिस एस्ट्रोलॉजर की हम बात कर रहे हैं पूर्ण ज्ञान ना हो। तो कहने का मतलब, हालांकि पूर्ण ज्ञान तो भगवान के पास ही है, लेकिन फिर भी अपने सब्जेक्ट का ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है। मेडिकल साइंस में भी अगर डॉक्टर के पास डिग्री है लेकिन ज्ञान नहीं है तो फ़ायदा क्या है? आदमी देखते नहीं एक डॉक्टर के बाद कितने डॉक्टर चेंज कर देता, एक वकील चेंज करता, दस वकील चेंज करता। जहाँ बात बनती है वहीं से आदमी को प्रसन्नता मिलती है। ऐसा नहीं है कि कि लॉ नहीं है, ऐसा नहीं है कि मेडिकल साइंस नहीं है, सब कुछ है, लेकिन किसको अपने सब्जेक्ट का कितना अध्ययन है ये बात बहुत मायने रखती है। तो ऐसे मेरे दर्शकों, ये ज्योतिष विद्या है, इसे इससे कोई लाभ लेना चाहता है तो ले सकता है, अदरवाइज़ इसके उपहास करने की शायद मैं नहीं समझता कि कोई आवश्यकता है। तो आइए अपने ऋषियों को नमन करते हुए दो पार्ट संजो करके आपको देते हैं और इसमें बताते हैं कि व्यक्ति के ग्रहों से कैसे जाने कि उसका अगला जन्म कैसा व्यतीत होगा या इस जीवन में उसकी मृत्यु किस प्रकार से होगी या उसकी मृत्यु के साथ कुछ बातें कैसी जुड़ी होंगी। कुछ चीज़ों पर हम आज प्रकाश डालना चाहते हैं। कुंडली में कहीं पर भी गुरु जुपिटर, कुंडली में कितने खाने होते हैं? कुंडली में बारह भाव होते हैं, बारह खाने होते हैं। कुंडली में किसी भी भाव में शनि उच्च राशि के हों, शनि उच्च राशि के हों कुंडली के किसी भी भाव में, और शनि उच्च राशि के होकर भी किसी भी प्रकार का कोई ग्रह, खासतौर से शत्रु ग्रह की दृष्टि ना हो और ना ही शनि की किसी शत्रु ग्रह पर दृष्टि हो और शनि उच्च राशि के हों, और जिस व्यक्ति व्यक्ति का अंतिम समय हो तो उस वक्त में शनि की दशा, महादशा या अंतर्दशा चल रही हो और गोचर की स्थिति भी शनि की बलवान हो, यदि ऐसी स्थिति किसी जातक की जन्म पत्रिका में होती है तो ऐसा व्यक्ति किसी उच्च पद से, बड़े पद से वो संसार को छोड़ता है। यानी कि जिस वक्त उसकी मृत्यु, उसका काल उसे आता है तो वो बहुत किसी बड़े पद पर होता है या किसी मठ का स्वामी होता है या किसी भाई एक बहुत बड़े किसी मंत्री पद पर वो होता है, किसी राजस्व सेवा में बड़े पद पर होता है और या अपने आप में राजा के समान होता है। और ऐसी स्थिति के में एक चीज़ और होती है कि जब उसे अगला जन्म मिलता है तो वहाँ किसी साधक के रूप में वो जन्म लेता है।
देखो शनिदेव भाई साधक, तो शनिदेव अपने आप में एक बहुत बड़े साधक हैं। ऐसे हम बात करते हैं बृहस्पति की, देव की। अगर किसी भी जातक की जन्म पत्रिका में बृहस्पति जो गुरु होते हैं, अगर किसी जातक की जन्म पत्रिका में बृहस्पति उच्च राशि के हों, अब बृहस्पति उच्च राशि के कहाँ होते हैं? कर्क राशि के होते हैं। शनि उच्च राशि के कहाँ होते हैं? तुला राशि के होते हैं। तो किसी भी जातक के जन्मांक में, जन्म पत्रिका में, चाहे केंद्र में हो चाहे लगन में हो, कहीं पर भी हो, अगर बृहस्पति उच्च राशि के हों, मेरी बात को गौर से सुनिएगा, अगर किसी भी जातक की जन्म पत्रिका में गुरु जुपिटर कर्क राशि के हों, उच्च राशि के हों और बृहस्पति के साथ कोई भी शत्रु ग्रह ना बैठा हो, तो ऐसे जातक की जो अंत्येष्टि होती है, यानी कि उसका जब अंतिम संस्कार होता है तो बड़े धूमधाम से होता है, मतलब कि बड़े तरीके से संस्कार, तरीके से उसका संस्कार होता है। और जब वो अगले जन्म में जाता है तो वहाँ पर कहीं ना कहीं धार्मिक संस्कार जन्म से ही उसके अंदर बलवान होते रहते हैं। अगले जन्म में भी किसी धार्मिक रूप में वो किसी धार्मिक संस्था से, किसी न किसी ऐसे धर्म के क्षेत्र से वो व्यक्ति जुड़ा होता है। अब आप कहें जब व्यक्ति संसार से चला जाता तो बहुत सारी धार्मिक चीज़ें उसके साथ होती हैं, उसकी गति के लिए बहुत नहीं साहब, बुरा ना मानिए, ऐसे भी बहुत लोग हैं जिन्हें परिवार नसीब नहीं होता, ऐसे भी बहुत लोग हैं चार कांधे नसीब नहीं होते, जनाजा नसीब नहीं होता, लवारिस रूप में कहीं पाए जाते हैं और लवारिस रूप में ही उनका अंतिम संस्कार कर दिया जाता। बड़ा कटु सत्य है ये बातें। ये सब्जेक्ट मैंने चुना ज़रूर है, लेकिन ये सब्जेक्ट मन को हिलाने वाला सब्जेक्ट है। इसलिए देखो, मृत्यु अवश्यभामी है, ये सबको आएगी, काल सबको लील जाएगा, अपने अपने समय पर हर घड़ी की सुई टक टक करना बंद कर देती है। ऐसे ही हमारे शरीर में जो हृदय रूपी जो सुई टक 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 कर रही है ना, एक दिन इसकी गति भी रुक जाएगी। जाना तो सबको है। अब अंतिम संस्कार भी यदि किसी का अच्छे से हो जाए, अपने धर्म की मान्यता अनुसार अच्छे से हो जाए, तो उससे भी मृतक व्यक्ति को, यानी कि उस मृत आत्मा को सदगति प्राप्त होती है। आज तो सब कुछ बस तीसरे दिन फूल चुगे जाते हैं, सब कुछ तीसरे दिन मैंने देखा है कि बस सब कुछ एक निपटारे वाली बात, चार छः दिनों में सब कुछ कार्य कर दिया जाता है। कहाँ से सदगति प्राप्त होगी उसको? कोई उसके वास्ते, अगर मैं सनातन में ही अपनी बात करूं, हर व्यक्ति की मैं बात नहीं कर रहा हूं, पर ऐसा बहुत लोगों में हो गया है। उसके लिए ढंग से गरुड़ नहीं होती, उसके लिए ढंग से पिंडदान की व्यवस्था नहीं होती, उसके लिए ढंग से गायत्री नहीं होती, बस एक निपटाने वाली काम हो जाता। जिस व्यक्ति ने जीवन भर हमारे लिए जिया, जीवन भर उसने दिया, जीवन भर वो पता नहीं कितनी विरासत छोड़ करके गया, कितने संस्कार छोड़ करके गया, लेकिन समय बदल गया है साहब, समय बदल गया है साहब। तभी तो कह रहे हैं कि अगर किसी के केंद्र में या किसी की कुंडली में कहीं पर भी गुरु अच्छी स्थिति में हो, उच्च राशि के हों, और जब उसकी व्यक्ति की मृत्यु होती है तो उसका भाग्य उसके बृहस्पति देव की कृपा से उसकी अंत्येष्टि एक शानदार तरीके से होती है, शानदार तरीके से होती है। और अगला जन्म में भी जब वो अगली योनि में जाता है, अगले जीवन में जाता है, तो वहाँ पर भी वो शानदार तरीके से जीवन जीता। आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। अगर किसी भी व्यक्ति के अष्टम भाव पर, अष्टम भाव किसको कहते हैं? जन्म पत्रिका का आठवां घर। आठवां घर किसका होता है? मृत्यु का होता है। यस, आठवां घर से किसी व्यक्ति की मृत्यु देखी जाती है। आठवां घर अष्टम भाव मृत्यु को उजागर करता है। अष्टम भाव पर शनि की भी दृष्टि हो और अष्टम भाव पर मंगल की भी दृष्टि हो। अब दोनों ग्रह कैसे हैं बताने की आवश्यकता नहीं है। दोनों ग्रहों की दृष्टि अष्टम भाव पर हो और साथ में उसको किसी स्थिति से मार्केश लग जाए, तो ऐसी व्यक्ति की जो जीवन लीला होती है वो शुभता से नहीं होती। कहीं ना कहीं ऐसे व्यक्ति अकाल मृत्यु को प्राप्त होते हैं। बहुत लोगों की मृत्यु देखा है ना, अकाल मृत्यु होती है, ऑल ऑफ सडन मृत्यु हो जाती है, चाहे बाई चांस किसी एक्सीडेंट से हो जाए, दुर्घटना का शिकार हो जाए, बेचारा जवानी में बहुत लोग चले जाते हैं, ऑल ऑफ सडन उसकी मृत्यु हो जाती है। तो भगवान से प्रार्थना करिए, शुभ कर्म, शुभ कर्म करिए, सबको खुश रखिए, सबको प्रसन्न रखिए, अपने मन को भी प्रसन्न रखिए, और भगवान की जितनी साधना आराधना, जब तक ये घड़ी धड़क रही है ना हृदय में, हृदय रूपी घड़ी टक टक कर रही है, तब तक जिंदा दिली के साथ जीवन को जीने का प्रयास करिए। कब सांसें थम जाएं, पानी का बुलबुला है जीवन, कब बुलबुला समाप्त हो जाए, कह नहीं सकते। इसलिए भारतीय सनातन धर्म में हमारे ऋषियों ने ऐसे ऐसे अमूल्य उपाय, अमूल्य रास्ते, अमूल्य बातें, अमूल्य चीज़ें हमें प्रदान की हैं, पूछिएगा मत। गायत्री मंत्र, मंत्रों का राजा, सिरमौर, मंत्र मुकुट, क्या बात है। विश्वामित्र जी ने गायत्री क्या कैसे खूबी से गायत्री की, वशिष्ठ जी ने गायत्री की, भगवान श्री कृष्ण जी ने गायत्री की, राम जी ने गायत्री की, गुरु मंत्र के रूप में गायत्री मंत्र हमें दिया जाता रहा। तो गायत्री मंत्र वास्तव में जो व्यक्ति बहुत सच्चे हृदय से, मन से, मनन से, मंथन से और चिंतन से गायत्री मंत्र को पढ़ता है, उसके पुरखे भी तर जाते हैं। गायत्री मंत्र में वो बला की शक्ति है, वो अकूत भंडार है गायत्री मंत्र के अंदर। हम सबको गायत्री मंत्र पढ़ना चाहिए, सबको समय निकाल करके गायत्री मंत्र पढ़ना चाहिए। और गायत्री मंत्र मंत्र पढ़ते वक्त हमें सूर्य नारायण का ध्यान करना चाहिए। बहुत तेज है गायत्री मंत्र में। बहुत डिमांड आ रही है आप लोगों की कि इस पर हम पूरा प्रकाश से बोलें, पूरा समझाएं। तो समझाएंगे आपको, पूरा बताएंगे आपको। तो अच्छी गति के लिए, सदगति के लिए हमारे घर वाले गायत्री हमारे लिए कराएं ना कराएं, पर मेरे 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 साधकों, मेरे पाठ को हमें अपनी सदगति के लिए और अपने उच्च जीवन के लिए, उच्च विचारों के लिए, उच्च आदर्श के लिए हमें गायत्री मंत्र करते रहना चाहिए। आइए, समय हो जा हो चला है भगवती से जुड़ने का। जुड़ते हैं आज की ध्यान साधना में माँ दुर्गा से।
ॐ सिन्दूरारुणविग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरात् स्तारानायकशेखरं स्मितमुखी भापेन वक्षोरुवां पाणिभ्यामलपूर्णरत्नचषकां रत्नोत्परां बिभ्रति सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत्पराम् अम्बिकां। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिगान् शूलम्बुसुण्डिं शिरा शङ्खं संददतीं करे स्त्रीनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलासमद्युतिमस्य पाददशकां सेवे महाकालिकां यामास्तो स्वपितैहरो कमलजो हन्तुं मधुं कैटवम्। विद्युद्दामसमप्रभां मृगपते स्कन्दस्थितां भीषणां कन्याविः करवालखेटविलसा धस्ताविरासेवितां हस्तेश्चक्रगदाशिखेटविशिखां चापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामलिलात्मिकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे।
कवच बना लें, ध्यान करें, भगवती का अनुग्रह हमें प्राप्त हो रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। आपके साथ बैठ कर के हमें समय का पता नहीं लगता कि कब ये मिनट बीत जाते हैं, कब ये घड़ियाँ बीत जाती हैं। कई बार तो मन में आता है, हमें महसूस ही नहीं होता कि आप दूर रहते हैं। हमें लगता है बस हम यहाँ बैठे हैं, दो चार फीट पे आप हमारे सामने बैठे हैं, हम बोलते रहें, आपको समझाते रहें। खैर, वो मौका भी बहुत शीघ्र आएगा जब आप हमारे बड़े बड़े अनुष्ठानों का हिस्सा बनेंगे। बहुत सारी चीज़ें हमें आपसे करवानी है। मंत्र लेखन के कार्य आपने किया, बहुत सुंदर लगा। ऐसे ही आप जुड़े रहिए इस संस्थान से और जीवन भर हम आपसे वायदा करते हैं कुछ ना कुछ शुभ अच्छा आपसे कर्म हम करा ही लेंगे। दर्शकों, जन्म पत्रिकाएं ज़रूर अपने हमारे घर में होनी चाहिए, वैदिक रीति की होनी चाहिए, ख़ास तौर से अपने बच्चों की किसी न किसी की ज़रूर होनी चाहिए। आपकी वैदिक जन्म पत्रिका के लिए हमारा संस्थान भी आपका सेवा के लिए हाजिर है। कोई बनवाना चाहे संपर्क कर सकता है। यदि आप हमसे व्यक्तिगत तौर पर मिलना चाहते हैं या कहीं दूर दराज रहते हैं, उसके लिए आप हमारे संस्थान से कॉल अपॉइंटमेंट भी ले सकते हैं। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
मैं मंची कवि हूँ बेसिकली। मुझे बहुत दिनों से इस, इस बात की तलाश थी कि मैं कभी कोई गलती करूँ तो कोई ऐसा व्यक्ति मेरे ऊपर हो जो उसको बचाए, क्योंकि गलतियाँ तो होती हैं। और आज के कार्यक्रम से मैं दावे से कह सकता हूँ कि मेरी वो तलाश आज पूरी हो गई। बस इससे ज़्यादा मैं नहीं कुछ कह सकता।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।